जय श्री कृष्ण दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको सिंदूर के कुछ चमत्कारिक प्रयोग बता रही हूँ, उपाय बता रही हूँ, जिससे अगर आप करते हैं तो निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। विशेषकर मेरी बहनों को, जिनको अपने पति से सदैव शिकायत रहती है या आपस में जिनके मतलब कुछ ना कुछ खिटपिट लगी रहती है या लड़ाई झगड़े बढ़ते जा रहे हैं, तो वो लोग इस उपाय को अवश्य ही करें। दोस्तों सिंदूर ना केवल सुहाग की निशानी होती है, बल्कि पति पत्नी के बीच में प्रेम बढ़ाने के लिए, उनके रिश्ते को मजबूत करने के लिए बहुत ही चमत्कारिक प्रयोग भी होते हैं। मतलब हमारे सभी देवी देवताओं को की भी जब पूजा होती है या उनकी पूजा में अगर सिंदूर ना हो तो पूजा अधूरी मानी जाती है। हमारी देवी देवताओं को भी सिंदूर बहुत अधिक प्रिय है। हनुमान जी को आपको पता ही है कितना प्रिय है सिंदूर, मतलब गणेश जी को। देखिए आज मैं कुछ ऐसे ही उपाय अपने भाइयों के लिए भी, अपनी बहनों के लिए भी बता रही हूँ, जिससे अगर वो करते हैं तो उनके जीवन में जो भी परेशानी है वो अवश्य ही दूर होगी। दोस्तों उसे जानने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों अगर हमारे जीवन में कोई परेशानी है जिससे कि हमें मतलब कोई ना कोई परेशानी लगी हुई है या बहुत समय से कोई परेशानी चल रही है जिससे हमें छुटकारा नहीं मिल रहा, तो आप मंगलवार के दिन, 5 मंगलवार या शनिवार के दिन अगर हनुमान जी का जो सिंदूर होता है उसमें चमेली के तेल में मतलब तेल में डालकर अगर हनुमान जी पर अर्पित करते हैं तो निश्चित ही आपको हर परेशानी से मुक्ति अवश्य ही मिलेगी, उससे छुटकारा अवश्य ही मिलेगा। अगर दोस्तों अगर आपके ऊपर कर्जा हो रहा है, देखिए हर कोई इंसान किसी ना किसी कार्य के लिए मतलब कर्जा लेता ही है, लेकिन दिक्कत वहाँ आती है जब आप उस कर्जे को चुकाने में असमर्थ हो जाते हैं। तो आप एक जटा वाला नारियल उसमें सिंदूर लगाकर अगर प्रत्येक मंगलवार के दिन हनुमान जी पर रखना प्रारंभ कर देते हैं तो निश्चित ही आपका जो कर्जा है वो कम होता चला जाएगा और कर्जे से मुक्ति अवश्य ही मिलेगी। दोस्तों इसके अलावा देखिए जो विद्यार्थी हैं या किसी भी मतलब नौकरी के लिए, किसी भी व्यवसाय के लिए या किसी भी कार्य के लिए अगर आप किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपको मतलब किसी ना किसी इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए बुधवार के दिन अगर आप मतलब गणेश जी पर सिंदूर अर्पित करते हैं तो निश्चित ही आप किसी की भी तैयारी कर रहे हो उसमें आपको अपनी मेहनत से अधिक सफलता मिलेगी। मतलब जितनी आपने मेहनत करी है उससे अधिक आपको उससे लाभ मिलेगा, फायदा मिलेगा। इससे देखिए बुद्धि में भी वृद्धि होती है, इसीलिए विद्यार्थियों को अवश्य मतलब गणेश जी को सिंदूर अवश्य अर्पित करना चाहिए। दोस्तों इसके अलावा देखिए अगर आपकी दुकान में वृद्धि नहीं हो रही, दुकान में मतलब प्रोग्रेस नहीं हो रहा, आपके ग्राहक नहीं बन रहे या फिर बिक्री नहीं बढ़ रही, तब अगर आप शुक्रवार के दिन 5 गोमती चक्र को अगर सिंदूर लगाकर एक लाल कपड़े में बांधकर अपने गले में रखते हैं तो निश्चित ही आपकी जो दुकान में बिक्री है अवश्य ही बढ़ेगी।
दोस्तों इसके अलावा देखिए सिंदूर का बहुत अधिक मतलब महत्व होता है, तो इनके आज मैं मतलब उपाय बता रही हूँ। दोस्तों जिन भी मेरी बहनों को, जिनकी बहू बेटियाँ हैं या खुद भी, अगर उनको ससुराल में देखिए सम्मान नहीं मिल रहा, उनकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई इज्जत नहीं है या उनकी कोई सुनता नहीं है, मतलब अपना मान सम्मान बढ़ाने के लिए इस उपाय को आप कर सकते हैं। तीन बुधवार करना है आपको। एक पान के पत्ते में मतलब सिंदूर से स्वास्तिक बना ले या ओम लिख ले और उसमें एक मतलब फिटकरी का टुकड़ा रखकर अगर बुधवार के दिन सुबह या शाम को पीपल के पेड़ के नीचे एक बड़े से पत्थर के नीचे दबाकर आना है और आपको पीछे पलट के नहीं देखना है। तीन बुधवार करेंगे ना, देखना आपको निश्चित ही प्रभाव दिखेगा। दोस्तों इसके अलावा देखिए जो सिंदूर होता है उसके बहुत ही चमत्कारिक प्रयोग है। दोस्तों अगर मतलब सिंदूर मतलब जो कामाक्षी सिंदूर होता है, अगर उसको आप hatha Jodi, जो मैंने एक पहले भी वीडियो डाली थी, अगर उसको सिद्ध करके रख लेते हैं या siyar singi को सिद्ध करके रख लेते हैं अपने मतलब तिजोरी में, मंदिर में, तो आप मतलब ये सोच लीजिए कि इतनी तरक्की, इतनी वृद्धि होती है तीन साल में अगर उसको सिद्ध करके और ओरिजिनल वाली siyar singi या hatha Jodi होती है, तो ये सोच लीजिए आपके हर कार्य में आपको सफलता मिलती है। ये सोच लीजिए आप ज़मीन से उठकर आसमान तक पहुंच जाते हैं, इतना उसका प्रभाव होता है। दोस्तों उसकी भी मैंने एक वीडियो डाली थी, आप ज़रूर देखना। और दोस्तों जिन भी मेरी बहनों को अपने पति से बहुत अधिक शिकायतें हैं कि हमारी सुनते नहीं हैं, हम दोनों के बीच में मतलब लड़ाई झगड़े बहुत अधिक बढ़ गए हैं, तब इस उपाय को करेंगे आपको हंड्रेड वन परसेंट मतलब ये कह लीजिए कि आज की वीडियो का सिंदूर का महा उपाय आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इसको आप ज़रूर करिएगा। देखिए शुक्रवार के दिन आपको लेना है सिंदूर की। देखिए हर किसी के पास कोई ना कोई सिंदूर शादी के समय पर मिलता है, सिंदूर की डब्बी, चाहे लकड़ी की हो चाहे कांच की हो, कोई भी डब्बी ले लीजिए और उसी सिंदूर को आपको चालीस दिन तक लगाना है, ये ध्यान रखिए। और सिंदूर की डब्बी के साथ आपको लेना है एक मोर पंख। आप सब जानते हैं कि मोर पंख का बहुत अधिक चमत्कार होता है। अगर आपका कोई ग्रह दोष है, काल सर्प है या श्रापित दोष है, मतलब किसी भी ग्रह दोष के लिए अगर आप अपने कमरे में मोर पंख रखते हैं तो निश्चित ही आपको लाभ मिलता है। दोस्तों आपको लेना एक मोर पंख और शुक्रवार के दिन मोर पंख के ऊपर आपको सिंदूर की डब्बी रखनी है और पूरब दिशा की तरफ मुंह करके, मंदिर भी आप अपना पूरब दिशा की तरफ ही रखना चाहिए, मंदिर में रख दें और भगवान से प्रार्थना करें, कृष्ण भगवान का ध्यान करें कि हे प्रभु मेरे पति की आयु लंबी हो, हम दोनों के बीच हमेशा प्रेम बना रहे, मेरे पति हमेशा मतलब मुझसे प्रेम करे, इस तरह से प्रार्थना करनी है और उसको मतलब मंदिर में ही रख देना है। दूसरे दिन शनिवार के दिन आपको उस मोर पंख को जलाकर उसकी भस्म बनानी है और अपने सिंदूर में, जो सिंदूर की डब्बी है उसमें डाल के मिक्स कर लेना है और उस सिंदूर की डब्बी को आपको तीन दिन तक अपने मंदिर में ही रखना है और कृष्ण भगवान के किसी भी मंत्र का आपको उच्चारण करना है। ओम क्लीम कृष्णाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, या सिर्फ राधा कृष्ण राधा कृष्ण कहते हुए एक माला का जाप अवश्य करें और भगवान से प्रार्थना करें कि हे प्रभु, मेरे पति मुझसे प्रेम करें सदैव, उनकी आयु लंबी हो और सदैव मेरे बन के ही रहें। इस तरह से आपको तीन दिन तक मतलब जाप भी करना है और प्रार्थना भी करनी है। और देखिए मंगलवार के दिन, तीन दिन रखने के बाद मंगलवार के दिन अपने पति से ही अपनी मांग में सिंदूर भरवाएं और हो सके तो उसमें से मतलब छोटा सा तिलक अपने पति के माथे पर भी अवश्य लगाएं। अगर वो नहीं लगाते या आपकी मांग नहीं भरते तो देखिए आप स्वयं भरें और जो टीका है उनकी फ़ोटो पर अवश्य लगाएं। ऐसा आपको चालीस दिन तक करना है। अपने पति से सिर्फ मतलब पहले दिन ही मांग भरवानी है, उसके बाद आपको स्वयं भरना है। लेकिन तिलक अगर वो डेली लगा लेते हैं अपने माथे पे तो बहुत ही अच्छा है, अगर नहीं लगाते तो उनकी फ़ोटो पर आपको डेली लगाना है चालीस दिन तक। देखना इन चालीस दिनों के अंदर ही उनमें इतना परिवर्तन दिखेगा आपको, आप स्वयं कहेंगे कि हाँ मेरे पति में बहुत अधिक प्रभाव दिख रहा है, बदलाव है, उनका आकर्षण आपकी तरफ होगा। आप दोनों के बीच में मतलब प्रेम अवश्य ही बढ़ेगा, आप दोनों का रिश्ता बहुत अधिक मतलब प्रेम भरा हो जाएगा, इतनी मेरी गारंटी है। दोस्तों ये छोटे-छोटे उपाय आप ज़रूर करके देखिए, बहुत ही प्रभावशाली होते हैं और सिंदूर का तो खासकर बहुत अधिक मतलब चमत्कारिक प्रयोग होते हैं। आप इनको करके ज़रूर देखिए। अगर आपको हमारी जानकारी, हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर अवश्य करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।